लखनव आला 26 जनवरी तो पहले तो अपने सभी लखनव के भाईयों को रिपब्लिक डे की बहुत बहुत शुबकामना है और सिवम आपको यहां नहीं दिखाने वाले आपका भाई भले स्कूटी से ठंड से मगर आपको लखनव के रिपब्लिक डे के रंग अभी हज़र गं तो आप चलते हैं भाई और आपको दिखाते हैं लखनव के रिपब्लिक डे के रंग जैसा कि हमेशा ही इस मरीन राइव चैनल पर कहते हैं कि लखनव का हर रंग अपने आप में एक नायाब है भले वो लखनव के तेवार हो, होली हो, दीपावली हो, इद हो या आज रिप रिपब्लिक डे हो, तो लखनव हमेशा एक अपने अलग रंग में दिखता है, अलग रूप में दिखता है और पच्पन की आद आ जाती है भाई, बहुत बार आपके भाई ने जो है रिपब्लिक डे के परेड में पाट लिया स्कूल की तरफ से और शायद आपने भी लिय होगा, जो शहीद हुए हैं उनकी, जरा याद करो कुर्बानी, मेरे लेफ्ट हैंड साइट पे कारगिल शहीद पार्क है और राइट हैंड साइट पे 1857 की जंग आजादी की याद दिलाती हुई हमारी रेजिडेंसी, और उससे थोड़ा ही सा आके बढ़ते हैं, तो हमें दिखती हैं लखनो की शहीद स्पारग, 26 अमरी को हमें इतनी खुशी होती हैं कि हम बता नी सकते, क्योंकि हमारा गाओं भी काकोरी के करीम में है, तो वो फीलिंगी ये का लग है भाई, ये देखिए, लखनो का रंग, वाह, वाह लखनो, सच में आज के दिन, ये कहने को द वाह लखनो की बेगम हजरत महल पार्ख तक पहुच चुके हैं, बेगम हजरत महल जिनको लखनो की जहसी की रानी के नाम से भी याद किया जाता है, और उनका किस्सा हम आपको मरीन डाइट के किसी दूसरे वीडियो में बताएंगे, जब राम प्रसाद बिस्मिल जी को और लोगों ने कुछ शब्द कहेते, खेल कर भी ना आया कोई खेल हमें, बहुत याद आएगी लखनव की जेल हमें, एक दिन भी मयस्सर हुई बेल हमें, लोग तो भूली जाएंगे इस अफसाने को, भाई साहब, लखनव के लोगों ने तो आज तक बच्चों ने भी याद रखा इतने सर्दी में ये देखिए छोटे छोटे बच्चे जो है जंडा लिए यहाँ पे खड़े हुए हैं और आज आपका भाई हमेशा की तना जो है हर बार साल की तना शहिस्मारक भी जाएगा काकोरी शाम तक जो है उसका वीडियो बात में डाल देंगे क्या ही कहना इस खुबसूरत माहौल का क्या ही कहना इस खुबसूरत लखनो का और क्या ही कहना उन माहान करांतिकारियों का जिनी ने अपने खून की सिहाई से खून की सुनेरी सिहाई से इस देश की तकदीर में आजादी के पन्ने लिख डालें वो देखिए लखनो की अंबेदकर पार्क और ये वीडियो हम बाबा साब अंबेदकर के एक किस्से से खतम करना चाहेंगे हम पिछले अफ़ते उनकी एक किताब पिछले महीने उनकी एक किताब वेडिंग फॉर अवीजा पढ़ लेते तो उसमें उन्हींने एक किस्सा बताय से उनको वो जो प्यून था वो किसी से कोई चीज से ना के पानी देता था मगर उसके बाद भी उन्हीं ने हार नहीं मानी हो और आपको पता ही है कि इंडिया के वन आप दो मोस्ट लर्नेड मैन कहलाते हैं बाबा साब अम्मेदकर अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो शेर करिए देखिए आपके भाई क्या हाथ जम चुके हैं ठंड के मारे और कैमरों की कीमते तो समझ लिए सोने से भी महंगे हैं इस ताम कैमरे जो है तभी आपका भाई देखिए फोन से वीडियो बनाता है तो सपोर्ट करिए मरीन राइफ को ताकि हम लोग और अच्छे स जो है लखनों को प्रमोड कर पाएं और जो आपका 26 चनवरी की जो परेड है उसका वीडियो आप लोग हमें बेजेंगे भाई यह एक तरफा प्यार नी चलेगा भाई एक तरफा मोहबब दोनों साइट से होती है तो ग्रूप में आप लोग बेजेंगे जय हिंद